गुजरात प्रदेश के सूरत शहर से कुडो नेशनल टूर्णामेंट में 36 गड का पर्चम लहरा कर दुर्ग लोटे खिलाडियों का हुआ भवे स्वागत गाजे बाजे के साथ सभी खिलाडियों को मिठाईयां खिलाई गई पंद्रवी अभीनेता अक्षय कुमार कुडो इंटरनेशनल टूर्णामेंट चोधिवी कुडो नेशनल टूर्नामेंट और चोथी फेडरेशन कप में 36 गड के 49 खिलाडियों ने अपना पर्चम लहरा कर जीत दर्ज कराई है जिसमें सभी खिलाडियों ने 12 गोल्ड, 16 पर 21 ब्रांज, 49 पदक अपने नाम का 36 गर का गोरो बढ़ाया है जिसके चलते गुरुवार को दुर्ग पहुंचे सभी खिलाडियों का दुर्ग रिल्वे स्टेशन में भव्य स्वागत किया गया इस दौरान सभी खिलाडियों और उनके परिजनों के चेहरे खिले नजर तो वहीं शहर वासियों ने गाजे बाजे के साथ मिठाईयां बाठकर सभी खिलाडियों को फूलों की माला पहना कर होसला आपजाई की इस दौरान बड़ी संख्या में पहुंचे लोगों ने सभी खिलाडी बच्चों का भव्य स्वागत किया गौर तलब है कि 36 गर प्रवाइब के लिए हैं हमने प्राकार के लिए हैं 49 बच्चे मेडल पाएं है मेरा फाइटिंग हुआ था महराष्ट के साथ आपका नाम बताएगा तो पांथ प्रकार गेम से बना है थाइबॉक्स इम्यू थाई जूडो कराटे इस सबसे मिलके यह गेम बना है हमारा मिक प्रवाणा के साथ था फाइन अरोट महराथ के साथ निकाली हूं मेरा ज़दक पदल आया है नैशनल में और इंटरनेशनल में थर्ड पोजिशन आया है इसमें राष्टी इसथर का गेम था जिसमें इंडिया के काफी स्टेट के लोग पाइशनल और फडेशनु काप हुआ ये तीनों मिला करके हमारे चछतिसगड़ के बच्चों ने 41 मेडल लेके आए और हमारा बहुत अच्छा वहां प्रदर्शन था और अच्छा हम वहां थे और अपना पूरा जितना हम अपना अफ़र्ट लगा सकते थे हमने वहां पे लगाके चछतिसगड़ का नाम हमने होसल की रोशन किया हम लोग सूरत गए थे राष्टी अंतर राष्टी एवं फोर्स फेडरेशन कप खेलने के लिए यह टूर्णामेंट 22 नौवंबर से 29 नौवंबर तक आयुजित थी जिसमें 14 कुडो नेस्नल टूर्णामेंट फोर्स फेडरेशन टूर्णामेंट एवं अभ पूरे हॉल इंडिया से आया थे और जितने केंदेसासी प्रदेश थे वहां से आया थे दमान दीव अंडिमान निकोवार हमको इन तीनों प्रति हो गिताओं में कुल 12 स्वर्ण 16 रजत 21 कांस से पतक जीते हैं हमारे खिलाडी ग्रेंड एशियन न्यूज के लिए दुर्ग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट